नमस्कार, मैं आनंद राज त्रिपाठी, ANAND BHAAV फैमिली में बहुत बहुत स्वागत है। पिछले हफ्ते गेम स्टॉप और एएमसी एंटरटेनमेंट ने पूरी दुनिया के common investor, brokerage, hedge fund, regulators और तो और फेडरल गवर्नमेंट का भी ध्यान अपनी तरफ खींचा। तो इसके पीछे की क्या बात है, आज उस पे बात होगी।
सब्सक्राइब करते समय बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें, जिससे आपको लेटेस्ट फाइनेंस वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए।
सबके दिमाग में एक ही प्रश्न कौंधता है, गेम स्टॉप क्या है? गेम स्टॉप कॉरपोरेशन 36 साल पुरानी एक अमेरिकन कंपनी है जो 1984 में स्थापित हुई थी। GameStop world largest high street gaming chain है जो video game, console and technology और साथ ही साथ कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स में डील करती है। गेम स्टॉप के 5500 स्टोर्स वर्ल्ड वाइड हैं, जिसमें यूएस, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और यूरोप मुख्यतः शामिल हैं। इस साल ड्यू टू पेंडेमिक 2020 के पहले 9 महीने में गेम स्टॉप की सेल्स में 30% की कमी आई है और इसने करीब अपने 450, 450 स्टोर्स को भी बंद कर दिया है। गेम स्टॉप का शेयर जो अप्रैल 2020 में मात्र ढाई डॉलर का चल रहा था, 28 जनवरी को चढ़कर करीब 483 डॉलर का हो जाता है, लगभग 14,686% का गेन देता है। इसी तरह एएमसी एंटरटेनमेंट होल्डिंग, जो कि एक अमेरिकन मूवी थिएटर चेन है, का शेयर 6 जनवरी 21 को 1.91 डॉलर था और महज 20 दिनों में आसमान पर जा पहुंचा। 28 जनवरी को उसने लगभग साढ़े बीस डॉलर यानी two zero point three six dollar की क्लोजिंग दी, जो 965% ज्यादा थी। शेयर्स के प्राइस में ये भूचाल क्यों आ गया था, जबकि शेयर्स के पीछे कोई भी फंडामेंटल नहीं था, फिर भी शेयर के प्राइस बढ़ते जा रहे थे। वो भी तब जब गेम स्टॉक यूएस मार्केट में सबसे ज्यादा शॉर्टेड स्टॉक चल रहा था। आगे चलें, इससे पहले बात कर लेते हैं शॉर्ट क्या है। What is a short? Short position उन स्टॉक या शेयर्स में बनाई जाती है जिनके शेयर प्राइस गिरने का अंदाजा होता है। इसकी खासियत ये होती है कि उस स्टॉक के शेयर्स आपके पास नहीं होते, उस कंपनी के शेयर्स आपके पास नहीं होते हैं, तब भी आप उन शेयर्स को बेच देते हैं। इसी को शॉर्ट बोलते हैं। शॉर्ट करते कैसे हैं लोग? जो लोग शॉर्ट पोजीशन बनाते हैं वो किसी ब्रोकर से या किसी दूसरे इन्वेस्टर से वो शेयर बोरो करते हैं और शेयर्स को मार्केट में सेल कर देते हैं। जब उस स्टॉक या शेयर का प्राइस गिर जाता है तो मार्केट से खरीद कर शेयर को वापस कर देते हैं और बीच के प्राइस डिफरेंस का मुनाफा शॉर्ट करने वाले का हो जाता है। तो गेम स्टॉप के शेयर्स को भी वॉल स्ट्रीट के बड़े इंस्टीट्यूशंस और हेज फंड ने शॉर्ट कर रखा था बड़ी क्वांटिटी में। बस कहानी में यहीं से ट्विस्ट आता है। गेम स्टॉप में जो तेजी बनी उसके पीछे का कारण था स्मॉल रिटेल इन्वेस्टर की फोरम wallstreetbets, जो कि ऑनलाइन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर है जिसका नाम है reddit. ये reddit वॉरियर्स ने ही कलेक्टिवली इस शेयर्स को खरीदा और शेयर प्राइस को बढ़ा दिया। reddit फोरम में 4 मिलियन यानी कि करीब 40 लाख मेंबर्स हैं, जो बराबर ऑनलाइन इस बात पर डिस्कस करते रहते हैं कि अगला स्टॉक या शेयर कौन सा है जिसमें इन्वेस्ट किया जाए या पैसा लगाया जाए। पिछले छह महीने और कुछ हफ्तों से ये मेंबर तेजी में एक स्टॉक पर आकर खड़े हो गए थे, यानी कि गेम स्टॉप। गेम स्टॉप में पूरी गणित बैठा ली थी इन्होंने शॉर्ट स्क्वीज करने की। आगे बढ़ने से पहले समझ लेते हैं ये शॉर्ट स्क्वीज क्या है। What is a short squeeze? Short squeeze किसी भी स्टॉक के फंडामेंटल को दरकिनार करते हुए due to technical factor market में उस स्टॉक का प्राइस बहुत तेजी से बढ़ना है। शॉर्ट स्क्वीज मार्केट में तब होता है जब किसी शेयर की सप्लाई मार्केट में कम होती है और उस शेयर की डिमांड ज्यादा होती है। कारण क्या होता है? शॉर्ट सेलर्स अपनी पोजीशन कवर कर रहे होते हैं और मार्केट में शेयर की अवेलेबिलिटी कम होती है। अब फिर वापस मुद्दे पे आ जाते हैं। reddit यूजर्स ने गेम स्टॉप के शेयर में बाइंग शुरू कर रखी थी, क्योंकि शॉर्टर्स ने गेम स्टॉप का प्राइस इतना नीचे ला दिया था कि फोरम के सभी मेंबर ने छोटा-छोटा पैसा लगाना शुरू किया। जैसे-जैसे वो खरीदते गए गेम स्टॉप शेयर का प्राइस बढ़ता गया और शॉर्ट स्क्वीज ट्रिगर हो गया, क्योंकि प्रोफेशनल ट्रेडर्स और हेज फंड की आशा के विपरीत स्टॉक के प्राइस बढ़ने लगे थे, तो अब शेयर खरीदकर वापस करने की उनकी चिंता बढ़ गई और शॉर्टर्स का लॉस बढ़ता गया। लॉस से बचने के लिए शॉर्टर्स ने जल्दी जल्दी शेयर खरीदना शुरू किया। शेयर खरीदने में शॉर्टर्स ने जितनी जल्दी दिखाई, जितनी तेजी से खरीदे, शेयर प्राइस भी उतनी तेजी से बढ़ते चले गए और शॉर्टर्स स्क्वीज होते चले गए और स्क्वीजर को ज्यादा फायदा मिलने लगा। स्क्वीजर मींस reddit फोरम के मेंबर्स, जिन्होंने नीचे के रेट से शेयर में खरीदारी शुरू की थी। एक अनुमान के अनुसार फोरम के जिन मेंबर्स ने अप्रैल में गेम स्टॉप के शेयर बाई किए थे, उन्हें पर शेयर 344 डॉलर का मुनाफा हुआ। गेम स्टॉप का शेयर प्राइस इतना बढ़ गया कि जो हेज फंड और बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशंस ने शॉर्ट किया था, उन्हें करीब 6 बिलियन डॉलर का नुकसान हुआ है। जिन्हें सबसे ज्यादा घाटा हुआ है उनमें एक नाम बहुत उभर के आ रहा है हेज फंड का, मेलविन कैपिटल मैनेजमेंट। वैसे तो उन्होंने कहा है कि उन्होंने सारी गेम स्टॉप में अपनी पोजीशन को क्लोज कर लिया है और पोर्टफोलियो को रिपोजीशन कर लिया है। और अब तो ये सुनाई पड़ने लगा है कि जितने भी ये बड़े-बड़े फंड हाउस थे वॉल स्ट्रीट के, उनको 20 बिलियन डॉलर से लेकर 40 बिलियन डॉलर्स तक का घाटा हो सकता है इस गेम स्टॉप इवेंट से। यूएस मार्केट में ये एक ऐतिहासिक घटना के रूप में दर्ज होगी इवेंट, जिसमें स्मॉल रिटेल इन्वेस्टर की फौज ने बड़े हेज फंड्स को ह्यूज लॉसेस, बड़े लॉसेस पर लाकर खड़ा कर दिया। आखिर ऐसा हुआ क्यों? वाइज कोलावरी कोलावरी डी। तो फोरम के कुछ मेंबर तो सीरियस पैसा कमाना चाहते थे, कुछ ने चैरिटी पर्पस के लिए किया, और जो सबसे मुख्य कारण, मेन रीजन था, वो छोटे इन्वेस्टर्स वॉल स्ट्रीट के बड़े इंस्टीट्यूशंस और हेज फंड को खुला चैलेंज देना चाहते थे, जो बड़े शॉर्ट करके बड़ा पैसा बनाते थे, जैसा कि उन्होंने गेम स्टॉप में किया था, इसके पहले नोकिया और ब्लैकबेरी में जैसे स्टॉक्स में भी किया था। यूएस मार्केट के इन reddit वॉरियर्स ने मेरी एक चिड़िया अनेक चिड़िया वाली कहानी को सही साबित किया है और चतुर और सयानी चिड़िया बनकर उभरे हैं। लेकिन इंडिया में इस तरह की इवेंट नहीं हो सकती। मैं किसी दूसरे वीडियो में आपको बताऊंगा ऐसा क्यों इंडिया में नहीं हो सकता है। इस वीडियो को कंटिन्यू पूरा देखिएगा, सुनिएगा, क्योंकि इस यूएस इवेंट का इंडिया पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा अब मैं वो बताता हूं। देखिए गेम स्टॉप शेयर का प्राइस किस तरह से बढ़ता है। पिछले साल 24 जनवरी 2020 को गेम स्टॉप का प्राइस चार डॉलर था, जो इस साल 12 जनवरी 2021 को 19.95 यूएस डॉलर, 14 जैन को 39.91 यूएस डॉलर, 22 जैन को 65 यूएस डॉलर, 25 जैन को 76.79 यूएसडी डॉलर और 26 जनवरी को 147.98 यूएसडी डॉलर और 27 जनवरी को तो इसने गजब ही ढा दिया, करीब 135 परसेंट बढ़कर 347.51 यूएस डॉलर यानी कि 348 डॉलर पे बंद होता है। 28 जनवरी को गेम स्टॉप का शेयर एक और बड़ा हाई लगाता है 469 डॉलर का। लेकिन इसी बीच खबर आती है कि सारे हेज फंड्स अपनी पोजीशंस को स्क्वायर ऑफ कर रहे हैं, तो शेयर पिछले दिन की क्लोजिंग से 45% गिरकर 193.6 यूएस डॉलर की क्लोजिंग देता है। 29 जैन को फिर से ये 67.8% की बढ़त दिखाकर 325 325 यूएस डॉलर की क्लोजिंग देता है गेम स्टॉप का शेयर। यूएस मार्केट की एक खासियत और भी है कि वहां पर किसी भी स्टॉक का प्राइस एक दिन में 100% बढ़ भी सकता है और 100% गिर भी सकता है। तो गेम स्टॉप का शेयर जब इस तरह से भागा तो हेज फंड जो शॉर्ट थे उन्होंने अपनी पोजीशन स्क्वायर ऑफ करना शुरू किया। दूसरे शेयर्स में जो हेज फंड प्रॉफिट में थे उनको बेचना शुरू किया। इसी को M to M mark to mark position कटना कहते हैं। क्योंकि हेज फंड की तरफ से बिकवाली बराबर आ रही थी, इसलिए डाउ जोन्स ने भी गिरावट दिखाई। 26 जनवरी को डाउ जोन्स 30937 क्लोजिंग देता है और 27 जैन को जब गेम स्टॉप का शेयर 135% की छलांग लगाता है तो डाउ जोन्स 633 पॉइंट का गोता लगाता है और गिरावट के साथ 30303 पर क्लोजिंग देता है। जब दूसरे दिन 28 जनवरी को गेम स्टॉप का शेयर गोता लगाता है तो डाउ जोन्स थोड़ी राहत देता है और 300 पॉइंट्स की रिकवरी देते हुए 30603 पर बंद होता है। और फिर 29 जैन को जब गेम स्टॉप में एक फिर बड़ी तेजी दिखाई पड़ती 68% की, तो डाउ जोन्स ने अभी फ्राइडे को 620 पॉइंट्स का गोता लगाया है और 30,000 के नीचे 29982.62 की बंदी दी है, जो कि एक डरने की बात है। लगता है हेज फंड्स की पोजीशन पूरी तरीके से कटी नहीं है और शॉर्टर्स कई शेयर्स में बिकवाली कर रहे हैं, जिससे डाउ जोन्स धीरे धीरे नीचे आ रहा है। क्योंकि हमारा मार्केट यूएस मार्केट को फॉलो करता है तो यहां पर भी उसी तरह की गिरावट देखने को मिली है। ट्वेंटी नाइन्थ जन को nifty ऑलरेडी 183 पॉइंट्स की गिरावट दिखाकर 13634 पर बंद हुआ है। अगर पहली फरवरी को हमारे यहाँ बजट की इवेंट नहीं होती तो इंडियन मार्केट और गिरते। वैसे तो बजट वाले दिन ये इनकार नहीं किया जा सकता कि nifty गिरेगा नहीं, बल्कि वॉलेटिलिटी भी रहेगी, क्योंकि इंडिया विक्स इंडेक्स भी 26 पॉइंट पर है। और भगवान से मनाइए कि बजट अच्छा रहे, नहीं तो ये यूएस की इंपोर्टेड मंदी हमारी भी खटिया खड़ी कर देगी। वीडियो में कही गई बात अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करके मुझे इनकरेज करिए, वीडियो को अपने इष्ट मित्रों को जरूर शेयर करिए और हाँ, अगर इस चैनल पर नए हैं तो ANAND BHAAV चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए, जिससे लेटेस्ट वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। आज के लिए इतना ही, नमस्कार।